बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome in class. Today our topic is lower limb. आपकी बुक में जैसे ही इंट्रोडक्शन ऑफ अपर लिम्ब का टॉपिक ख़त्म होता है एंड पेक्टोरल गर्डल के बाद 19 पेज नंबर पे एनाटॉमी वाले पोर्शन में introduction of lower limb start हो जाता है, जिसका टॉपिक का नाम है introduction of lower limb and pelvic girdle. इसमें हम दो चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे, lower limb and pelvic girdle का एक सेपरेट टॉपिक दिया हुआ है, वो हम अलग करके स्टडी करेंगे। लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि हमारा जो लोअर लिम्ब है वो कौन कौन से फंक्शंस परफॉर्म करता है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमें चलने के लिए और भागने के लिए लोअर लिम्ब की ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि हमने अपने इंट्रोडक्शन ऑफ अपर लिम्ब में पढ़ा था कि हम डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करते हैं अपर लिम्ब के थ्रू, लाइक जिस तरह हम परफॉर्म कर रहे होते हैं various complex function under the control of brain. हमने कोई चीज़ उठानी है, मूवमेंट से रिलेटेड हम फंक्शन अपर लिम्ब से रिलेट करते हैं। इसी तरह movement just like walking and running lower limbs के फंक्शन है। इसके अलावा इसका एक मेन फंक्शन ये है कि बॉडी के वेट को ये कैरी किए होता है, सपोर्ट दिए होता है हमारी बॉडी को, क्योंकि हमारे बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं, लिम्स, ये लोअर लिम्ब पे ही वेट दिए हुए होते हैं और हमें सपोर्ट करता है लोअर लिम्ब मुख्तलिफ फंक्शंस में। पहले मैं आपको बोन्स के नाम रिपीट करवा दूं अपर लिम्ब के, then फिर मैं लोअर लिम्ब्स की तरफ आती हूँ ताकि आपको अपर लिम्ब के भी याद रहें बोन्स के नेम, क्योंकि जब हम लोअर लिम्ब के बारे में पढ़ेंगे तो जो बोन्स के नेम हैं वो चेंज हो जाएंगे, उनको याद फिर आप कीजिएगा। पहले आप ये रिपीट कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आपने ये याद कर लिए होंगे। जो अपर लिम्ब के बोन्स हैं वो आपने अच्छे से याद कर ली होंगी, नंबर ऑफ़ बोन्स भी, उनकी लोकेशन भी, और कौन से पोर्शन में कौन से पार्ट के अंदर कौन सी बोन आती है। जैसे कि हमने डिफरेंट पार्ट वाइज पढ़ा था कि shoulder, upper arm, forearm, hand कर कर और उनमें कौन कौन सी बोन्स है ये भी आपने सब किया होगा। लेकिन मैं थोड़ा सा आपको रिपीट करवाती हूँ, फिर उसके बाद हम अपने लोअर लिम्ब का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हमने पढ़ा था जैसे कि ह्यूमरस शोल्डर जॉइंट से स्टार्ट होती है और एल्बो तक जाती है। फिर उसके बाद radius and ulna, radius and ulna हमारे जो आर्म पोर्शन है फोर आर्म वहाँ पर मौजूद होती है। फिर उसके बाद हैंड के अंदर हमारे कार्पल्स, मेटाकार्पल्स एंड फ्लैंजेस। जब हम पार्ट वाइज पढ़ रहे थे तो हमने स्टडी किया था कि शोल्डर, आर्म या जिसे हम अपर आर्म भी कहते हैं या ब्रैकियम भी कहते हैं, फोर आर्म जिसे एंटीब्रैकियम कहते हैं, हैंड्स या मैनेज जिसे कह रहे होते हैं, ये इसके पार्ट्स हैं। और इन पार्ट्स से रिलेट करते हुए मैंने आपको बोन्स भी बताई थी कि अपर आर्म है तो उसमें ह्यूमरस होगा, बोन होगी, फोर आर्म है तो रेडियस एंड अल्ना, हैंड है तो हैंड के अंदर जो है हमारे पास कार्पल्स, मेटाकार्पल्स एंड फ्लेंजेस मौजूद होती हैं, फिंगर्स में फ्लेंजेस मौजूद होती हैं। फिर हमने पोर्शन वाइज हर एक को स्टडी कर लिया था। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हैंड की एनाटमी जब हम पढ़ रहे थे तो हैंड की एनाटमी मैंने आपको बताया था कि हमारी हाथ के अंदर टोटल फोर्टीन फ्लेंजेस मौजूद हैं, फाइव मेटाकार्पल्स, एट कार्पल्स। ठीक है, ये सीक्वेंस जो है सीक्वेंस वाइज अगर हम देखें तो सबसे पहले हमारे हाथ के अंदर ह्यूमरस जो कि अपर आर्म में है, फिर आ जाते हैं लोअर आर्म में रेडियस एंड अल्ना, हैंड के अंदर कार्पल्स, मेटाकार्पल्स एंड फ्लेंजेस। ये था हमारा अपर लिम्ब। ये बोन्स आपको अच्छे से याद होने चाहिए, नंबर ऑफ बोन्स भी आपको पता होने चाहिए कि अगर पूछा जाए कि कार्पल्स कितनी है तो आपको पता हो कि एट कार्पल है हमारे एक अपर लिम्ब के अंदर। फिर मेटाकार्पल्स फाइव हैं और फ्लेंजेस फोर्टीन हैं, जिसमें से हर फिंगर के अंदर थ्री फ्लेंज, तीन फ्लेंजेस होती हैं और अंगूठे के अंदर दो फ्लेंजेस मौजूद होती हैं। फिर हमने पेक्टोरल गर्डल पढ़ा था, पेक्टोरल गर्डल पढ़ा था हैंड की एनाटमी के बाद। जॉइंट्स भी मैंने बताए थे कुछ आपको। पेक्टोरल गर्डल के अंदर हमने ये देखा था कि स्केपुलर एंड क्लाविकल से मिलके बना होता है पेक्टोरल गर्डल। साथ के साथ ये रिस्पॉन्सिबल होता है structural support of your shoulder region on a left and right side of your body. और इसका यहाँ पे मैंने आपको एंटीरियर व्यू भी दिखाया था एंड पोस्टीरियर व्यू भी दिखाया था कि किस तरह शोल्डर वाले जॉइंट से जुड़ा होता है स्केपुला। और क्लेविकल को हम कॉलर बॉल भी बोन भी कह रहे होते हैं, कॉलर बोन, एंड स्केपुला को शोल्डर ब्लडर एंड स्टर्नियम को हम कहते हैं ब्रेस्ट बोन, जो कि दरमियान में हमारे रीढ़ की आ, हमारे पसलियों को सपोर्ट दी होती है, उसको हम स्टर्नियम कह रहे होते हैं, जैसे ये यहाँ पे दिखाया भी है। ये देखें, ये स्टर्नियम ये है जहाँ पे हमारी रिब्स आकर अटैच हो रही हैं इसके साथ। ये फ्रंट व्यू दिखाया बॉडी का, इसको हम कहेंगे स्टर्नियम या ब्रेस्ट बोन। यहाँ पे ये क्लेविकल है, ये वाली बोन ये क्लेविकल है, और ये वाला जो पोर्शन है ये है स्केपुला। ये हमने अपने प्रीवियस लेक्चर के अंदर स्टडी किया था। अब हम आ जाते हैं अपने लोअर लिम्ब के जानिब। लोअर लिम्ब के अंदर आप देखेंगे सबसे पहली जो बोन का नाम यहाँ लिखा हुआ है वो फीमर है। फीमर ये रेड कलर से दिखाया गया है, हमारे थाई वाले पोर्शन के अंदर ये मौजूद है फीमर। अगर नंबर ऑफ बोन्स को देखा जाए फीमर के तो हमारे एक लोअर लिम्ब के अंदर ये एक होती है, क्योंकि हमारी बॉडी में दो लोअर लिम्ब हैं तो ये हमारी पूरी बॉडी में दो होंगी, लेकिन जब एक लोअर लिम्ब की बात हो तो ये एक होती है। अदरवाइज़ बॉडी की बात हो, क्योंकि हमारे दो लोअर लिम्ब है, दोनों में एक एक होगी, तो टोटल पूरी बॉडी के अंदर ये दो मौजूद होती हैं। तो फीमर नंबर ऑफ बोन्स एक लिम्ब के हिसाब से, एक लोअर लिम्ब के हिसाब से ये वन है फीमर।
ठीक है, इसे हम इस जो फीमर वाला पोर्शन है इसे हम अपर लेग भी कहते हैं, वैसे अपर लेग, ठीक है, या हम जिसको आम ज़ुबान में थाई का पोर्शन कह रहे होते हैं। फिर इसके बाद आ जाती है पटेला। ये देखिए, ये हमारे घुटने वाली जो हड्डी होती है इसको हम कहते हैं पटेला। फिर ग्रीन कलर से दिखाई गई है फिबोला एंड येलो कलर से दिखाई गई है टिबिया। इन तमाम बोन्स की तादाद जो अभी तक मैंने बताई है, femur, patella, tibia and fibula, इनकी तादाद वन वन है। एक लोअर लिम्ब में वन वन की तादाद से मौजूद हैं ये। फिबिया एंड फिबोला एंड हमारी जो बोन है टिबिया, ये दोनों मिलकर बनाती हैं लोअर लेग। फीमर बना रही है अपर लेग और यह बनाती है हमारी लोअर लेग, और पोर्शन वाइज इसको डिवाइड करें। और जो हमारा पेटेला है वो हमारी नी कैप है, मीन्स के हमारा घुटना घुटने वाला पोर्शन है। फिर इसके बाद ही आप देखेंगे, इसके बाद आपको ये नज़र आएगी टार्सल्स, सेवन टार्सल्स हैं। हमारी जो लेग है इससे नीचे के साइड पे जब हम जाएंगे सेवन टार्सल्स मौजूद होती हैं। ये यहाँ पे देखें ब्लू कलर से दिखाई गई हैं यहाँ इस वाले पोर्शन में सेवन टार्सल्स हैं। फिर उसके बाद हमारे जो लेग वाला पोर्शन है इसके लेग वाले पोर्शन से आगे चलेंगे टार्सल्स आ जाएंगे। टार्सल से आगे जब हम जाएंगे फुट वाले पोर्शन की तरफ तो फिर आ जाती हैं मेटाटार्सल्स, ये तादाद में फाइव हैं। और फिर फ्लेंजेस फोर्टीन, जो ये यहाँ पे पर्पल कलर से दिखाई हैं, पाँव की उंगलियों में मौजूद हैं ये। तो हम अगर सीक्वेंस वाइज बताएं तो फीमर, टिबिया, ठीक है, वैसे तो फीमर के बाद पटेला आ जाती है, फिर tibia, fibula, tarsals, metatarsals, phalanges, ये टोटल बना रही हैं हमारा लोअर लिम्ब, लोअर लिम्ब बना रही होती हैं। नंबर ऑफ बोन्स भी आपने याद रखना है और साथ के साथ आपने याद रखनी है नाम इनके, ठीक है, नाम। अगर हम देखें कंप्लीट स्ट्रक्चर देखें अपने लोअर लिम्ब का, तो आप ये देखें ये बहुत लोअर लिम्ब दिखाए गए हैं, दोनों लोअर लिम्ब दिखाए गए हैं बॉडी के। यहाँ पर ये देखिए राइट लेफ्ट कर कर यहाँ पे ये हिप बोन मौजूद है हमारे, हिप बोन।
पेल्विस वाले सेक्शन में इधर हिप जॉइंट होता है, जिसमें हमारा शोल्डर जॉइंट होता है ना, इसी तरह जो है हमारे अपर लिम्ब में हमारा शोल्डर जॉइंट होता है, हमारे लोअर लिम्ब में हिप जॉइंट मौजूद होता है। उसके बाद हमारी थाई स्टार्ट हो जाती है और थाई वाले पोर्शन के अंदर होता है, होती है बोन फेमर। फिर उसके बाद नी जॉइंट आ जाता है, घुटने वाला जॉइंट, जिसको, इस बोन को हम कहते हैं पटेला। फिर स्टार्ट हो जाती है हमारी लेग, और लेग के अंदर आते हैं फिबोला, फिबोला एंड टिबिया। जो बड़ी वाली बोन मोटी वाली दिखाई गई है, चौड़ी वाली बोन, ये होती है टिबिया और बारीक वाली बोन होती है फिबोला। फिर इसके बाद एंकल जॉइंट देखें, यहाँ दिखाया गया है हमारे टखने वाला जॉइंट, और साथ के साथ फुट स्टार्ट हो जाता है। फिर इसके बाद अब फुट वाले सेक्शन में जब आते हैं, एंकल जॉइंट के बाद फुट वाले सेक्शन के अंदर जब हम आ रहे हैं तो आप देख रहे हैं टार्सल्स दिखाई गई हैं, मेटाटार्सल्स दिखाई गई हैं, फ्लैंजेस दिखाई गई हैं। जैसे ही हमारा जो टखने वाला पोर्शन है यहाँ पे टार्सल्स मौजूद होते हैं, टखने वाला पोर्शन स्टार्ट हो जाता है, हमारे टार्सल्स हैं यहाँ पर मौजूद सेवन टार्सल, इसके बाद मेटाटार्सल्स, फाइव मेटाटार्सल्स हैं एंड फ्लैंजेस, फोर्टीन फ्लैंजेस हैं। जैसे कि हमारे हाथ में थी, हमारे अपर लिम्ब में मौजूद थी हैंड वाले पोर्शन में फोर्टीन फ्लैंजेस। इसी तरह लोअर लिम्ब की जो उंगलियां हैं उसमें भी फोर्टीन फ्लैंजेस हैं, अंगूठे में दो और हमारी बाकी की उंगलियों में तीन तीन। यहाँ पे ये बोन्स के नाम आप एज it is याद करोगे और नंबर ऑफ़ बोन्स भी याद करेंगे। ड्रॉ करना है, तस्वीर बनानी है आपने, जो आपको इजी लगे, आपको ये वाली इजी लग रही है या आपकी जो बुक के अंदर मौजूद है आपको वो वहाँ से देख के इजी लगती है, जैसे आप फिजिबल हो आप वैसे इसको बना लीजिएगा, साथ के साथ लेबल कर लीजिएगा कि कहाँ पे फीमर मौजूद है, कहाँ पे पटेला मौजूद है, tibia, fibula and tarsals, metatarsals and phalanges, इनको आप मेंशन करना है। हिप वाला जो पोर्शन है वो हम जब स्टडी करेंगे अपना नेक्स्ट टॉपिक जिसके अंदर हम पेल्विक गर्डल स्टडी करेंगे तो उसमें डिटेल मौजूद है हिप वाले पोर्शन की, वहाँ पर आपको डिटेल स्टडी हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे आप femur, patella, tibia, fibula, tarsals, metatarsal and phalanges के नाम याद करें लोअर लिम्ब में बोन्स के, बोन्स ऑफ लोअर लिम्ब के नाम से आपकी बुक में टॉपिक मौजूद है। पहले फंक्शंस लिखे हुए हैं, फिर उसके बाद बोन्स लिखी हुई है, bones of lower limb page number twenty है और साथ उसमें बनी हुई है तस्वीर आपके एनाटमी वाले सेक्शन में, पेज नंबर है ट्वेंटी, तस्वीर बनी हुई है। वहाँ से आप वो तस्वीर अपने लेक्चर नोटबुक के ऊपर बनाओगे, साथ के साथ इन बोन्स के नाम लिखोगे और इन बोन्स को याद भी करोगे, नंबर ऑफ बोन्स भी मेंशन करोगे कि बॉडी के अंदर या हमारी अगर लोअर लिम्ब की बात हो रही है, एक लोअर लिम्ब की बात हो रही है तो उसमें वो कितनी मौजूद है।
तो आपने ये काम आज की डेट डालकर करना है। तो यहाँ से आप ये इसकी चीज़ों को याद कर लीजिएगा। जैसे कि मैंने बताया है कि हिप बोन है, हिप, ये हिप जॉइंट है। जैसे शोल्डर जॉइंट हमारे उसमें होता था तो लोअर अपर लिम्ब में शोल्डर जॉइंट होता है, लोअर लिम्ब में इसी तरह हिप जॉइंट भी मौजूद होता है। ठीक है, फिर उसके बाद थाई वाला पोर्शन आ जाता है। थाई वाले पोर्शन में फीमर मौजूद है। जिस तरह हमारा अपर लिम्ब के अंदर जब हम बोल रहे थे कि हमारा जो आर्म है उसके अंदर ह्यूमरस मौजूद है, इसी तरह सेम यही वाला है पैटर्न। फिर जिस तरह हमारा एल्बो जॉइंट था, हमारे लोअर लिम्ब के अंदर नी जॉइंट है। अपर लिम्ब में हमने एल्बो जॉइंट पढ़ा था, यहाँ पे हमने नी जॉइंट पढ़ा है जिसके अंदर पटेला बोन मौजूद है। ये सीसामॉइड बोन होती है, इरेगुलर बोन, इरेगुलर शेप की है और माना जाता है कि बॉडी में जो है सबसे बड़ी सीसामॉइड बोन मानी जाती है ये पटेला। देखिए ये राउंड से शेप में, इरेगुलर से शेप में। फिर उसके बाद फिबोला एंड टिबिया। टिबिया जो स-, जो साइज़ में बड़ी होती है as compare to fibula. Fibula पतली नज़र आ रही होती है। ये है लेग वाला पोर्शन। जैसे हमने वहाँ पे पढ़ी थी अपने अपर लिम्ब के अंदर हमने पढ़ा था रेडियस एंड अल्ना को, यहाँ पे फि-, फिबी-, फिबोला एंड टिबिया पढ़ेंगे आप। फिर हमारा आ जाता है एंकल जॉइंट। जैसा रिस्ट जॉइंट हमने पढ़ा था अपने अपर लिम्ब में, यहाँ पे है एंकल जॉइंट, हमारे टखने वाला जॉइंट जो है। फिर उसके बाद स्टार्ट हो जाता है फुट पोर्शन। जिस तरह हमारा हाथ, हाथ वाला पोर्शन अपर लिम्ब में स्टार्ट हो गया था। फिर हमने जब अपने अपर लिम्ब के अंदर हैंड जब स्टडी किया था तो हम पढ़ रहे थे कार्पल्स, मेटाकार्पल्स एंड फ्लंजेस को, लेकिन यहाँ पे फुट वाला पोर्शन है, इसकी हड्डियों के नाम ये हैं टार्सल्स, मेटाटार्सल्स एंड फ्लंजेस। तो अगर देखा जाए तो बहुत सारी सीक्वेंस जो है बोन्स की नेम मुख्तलिफ है, नेम मुख्तलिफ है, लेकिन एक जो पैटर्न बना हुआ है चीज़ों का वो अपर लिम्ब वाला ही है। जस्ट लाइक अगर यहाँ पे टार्सल्स है तो यहाँ पे सेवन टार्सल्स है तो वहाँ पे एट हमने जो है कार्पल्स पढ़े थे हैंड के अंदर। फिर हमने वहाँ पे फाइव मेटा कार्पल्स पढ़े थे, यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं फुट के अंदर फाइव मेटाटार्सल्स। वहाँ पे हमने फोर्टीन फ्लंजेस पढ़ी थी हाथ में, यहाँ पे भी हम उंगलियों के अंदर, पाँव की उंगलियों के अंदर पढ़ रहे हैं और अंगूठे के अंदर पढ़ रहे हैं फाइव डिजिट्स के अंदर फोर्टीन फ्लंजेस। फ्लंजेस का नाम सिमिलर है, बाकी तमाम बोन्स के नाम यहाँ पे डिफरेंट है। वहाँ पे हम लोग जो थे पढ़ के आए हैं, जैसे अभी हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर ही पढ़ा है, तो हम पढ़ रहे थे पेक्टोरल ग्लडर, यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं पेल्विक ग्लडर। तो इन्हीं, इसी बेस पे होमोलोगस पार्ट्स ऑफ लिम्स का भी एक टॉपिक है, जिसकी टॉपिक है जिसकी डिटेल मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इंशाल्लाह बताऊंगी। लेकिन अभी के लिए इतना ही काम कि आप जो हो लोअर लिम्ब की तस्वीर बनाएंगे और इनकी बोन्स के नाम को याद भी करोगे और राइट डाउन भी करोगे, नंबर ऑफ बोन्स को भी याद रखोगे।
यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको पेल्विक गर्डल का भी बता देती हूँ कि पेल्विक गर्डल, क्योंकि जब हम हिप वाले पोर्शन की बात करें, हिप बोन्स की बात करें, तो पेल्विक गर्डल के बारे में, क्योंकि अभी हम जब लोअर लिम्ब का स्ट्रक्चर देख रहे थे तो ये उसी के टॉप के ऊपर बना हुआ था हिप पोर्शन पर। तो ये देखेंगे आप, ये जो पोर्शन है पेल्विक गर्डल को शो करता है। It is also called hip bone, इसी को हम हिप बोन भी कहते हैं। It consist of two coxal bone. ये जो कॉक्सल बोन है ये दो दो हैं जो आपस में यहाँ पे देखें फ्यूज़ हुई हुई हैं, तो ये दो बोन्स हैं जिसे हम कॉक्सल बोन कह रहे हैं, इनके मिलने से बना हुआ है। हिप बोन ये देखें रेड कलर से, ये जो रेड कलर है इससे दिखाया गया है, ये हिप बोन है, हिप बोन है जिन ये दो कॉक्सल बोन है जिनके फ्यूज़ होने से हमारा ये सेक्शन बना हुआ है। फिर सैक्रम है, ये येलो वाली बोन मिडल में जो दिखाई गई है, और कॉक्सी ये वाली है, लास्ट वाली कॉक्सी है। ये देखें यहाँ पे आपको ज़्यादा क्लियर होगा, ये लेकिन सैक्रम दिखाई गई है, ये देखें ये सैक्रम है बोन येलो कलर से, कॉक्सी ये लाइट ग्रीन कलर से, और ये दो हिप बोन है, ये देखें ये दो हिप बोन है ये वाली, जिनको यहाँ पे सेपरेट वन और टू, इन दोनों के मिलने से बना हुआ है हमारा देखें ये पेक्टोरल गर्डल। हिप बोन जैसे कि आपकी बुक में लिखा हुआ है, it is also called hip bone, it is consist of two coxal bone, यानी कि टू हिप बोन, तो वन एंड टू ये दोनों बोन्स मिलकर बना रही हैं हमारा हिप वाला पोर्शन। दो हिप बोन है ये, ये देखें वन एंड टू, इन दोनों के मिलने से यहाँ पर हमारा हिप वाला पोर्शन बना हुआ है। इसको हम हिप बोन कहते हैं। It consist of two coxal bone, या हिप बोन भी हम इन्हें आमतौर पर कॉक्सल बोन या हिप बोन हम बोलते हैं। दरमियान वाला ये सैक्रम है और ये कॉक्सी है। ये जो कॉक्सल बोन है यहाँ पर मौजूद, ये जो कॉक्सल बोन है यहाँ पर मौजूद, इन्हीं को हम ओसा बोन भी कहते हैं। कॉक्सल बोन को ही हम ओसा बोन भी कहते हैं, राइट। याद रखिएगा एमसीक्यू इस पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में इसकी डिटेल बताने वाली हूँ, उसमें मैं आपको इसकी डिटेल बताऊंगी, लेकिन आज के लिए इतना व्यू काफ़ी है। आज के लिए जो जो मेन आपके लिए मैंने काम दिया है वो यही है कि आप हेडिंग दोगे आज की डेट डालकर लोअर लिम्ब की, इंट्रोडक्शन ऑफ लोअर लिम्ब की, और फंक्शन के बाद ही आपकी बुक में भी फंक्शन दो लिखे हुए हैं कि it support the body weight and it is used for walking and running. फिर उसके बाद आपने करना क्या है, ये जो बोन्स दी गई है ना, femur, patella, fibula, tibia, tarsals, metatarsals, phalanges, इनके नाम आप इनलिस्ट करोगे। इनलिस्ट का मतलब है कि जो है ना आप राइट डाउन कर लोगे, जैसे आपकी बुक के अंदर दिए गए वैसे ही राइट डाउन कर लोगे, साथ में नंबर ऑफ बोन्स भी मेंशन कर दोगे और डायग्राम इसकी बना लोगे। आज के लिए इतना ही है, क्योंकि हम जो पेल्विक गर्डल वाला पोर्शन है वो हम नेक्स्ट में करने वाले हैं ऑलरेडी। आज सिर्फ आप जस्ट बोन्स के नाम याद कर लोगे तो ये भी बहुत बड़ा काम होगा, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग पहले भी बोन्स के नाम याद करते पड़े, जो हमने अपर लिम्ब के अंदर किए थे या हमने स्कल में किए थे, या आपस में मिक्सअप भी हो सकते हैं। तो आप बार बार प्रैक्टिस करते रहो इसकी, ताकि जो है ये आपको याद रहे कि अपर लिम्ब में कौन सी बोन्स थी, लोअर लिम्ब में कौन सी बोन थी और आपके स्कल के अंदर कौन सी बोन्स होती हैं। इसके अलावा हमने कुछ रीजन्स के नाम पढ़े थे अपने वर्टिब्रल कॉलम में भी या वर्टिब्रा में भी, वो भी आपको बार बार रिपीट करने चाहिए ताकि वो आपको याद रहें। आज की डेट में आपके लिए यही काम है कि आप जो है बोन्स के नाम याद करोगे लोअर लिम्ब के और उसके फंक्शन भी। अपना टाइम देने का शुक्रिया। आज का काम आज ही पे करेंगे तो आप इजीली इन तमाम चीज़ों को कर पाओगे, लेकिन अगर आप बहुत सारा काम एक साथ जमा करते रहोगे कि कल करेंगे कल करेंगे, तो वो आपके लिए डिफ़िकल्टी का बायस बनेगा, क्योंकि एनाटमी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें मेमोराइज किया जाता है। जस्ट लाइक बोन्स के नेम जो हैं उनको, या नंबर ऑफ़ बोन्स हैं, कुछ पोर्शंस एंड रीजन्स के नेम, ये वो तमाम चीज़ें हैं जिनको मेमोराइज करना पड़ता है, जिनको याद करना पड़ता है। अगर आप इन तमाम चीज़ों को साथ साथ नहीं लेके चलेंगे तो आगे चल के आपके लिए कन्फ्यूजन का बायस बनेगा। थोड़ा थोड़ा काम करते रहें, लेकिन करते रहें एटलीस्ट। अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।